मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं Vahan Muhurt जुलाई 2024 की। जुलाई 2024 में वाहन खरीदने के कौन-कौन से दिन शुभ मुहूर्तों का निर्माण हो रहा है, उसी की चर्चा हम इस वीडियो में करने वाले हैं। वाहन आपका किसी भी प्रकार के हो सकता है, किसी की साइकिल हो सकती है, किसी का bus, truck, jeep, car, motorcycle कुछ भी हो सकता है। जैसे भी मशीन, ट्रैक्टर, किसी का कॉमर्शियल पर्पस के लिए वाहन हो सकता है, किसी का पर्सनल यूज के लिए हो सकता है। कोई भी व्यक्ति जब भी वाहन खरीदता है तो अपने जीवन की काफ़ी गाढ़ी कमाई उसमें लगाता है और ज़्यादातर लोग तो लोन लेकर ही वाहन खरीदते हैं। और जब भी वाहन खरीदते हैं तो अक्सर पूरे परिवार के साथ उस पर यात्रा भी करते हैं। तो ऐसे में यात्रा सुखद रहे, सभी अच्छे से यात्रा करें और उस वाहन का उपभोग अच्छे से हो पाए, पूरे परिवार के लोग कर पाएँ, इसके लिए एक अच्छे मुहूर्त में ही वाहन का खरीदा जाना आवश्यक है। मुहूर्त में खरीदा जाने का तात्पर्य ये है कि जब आप शोरूम से गाड़ी रिसीव करते हैं ना, तो उस अमुक गाड़ी के आप मालिक बनते हैं। तो वो रिसीव अच्छे मुहूर्त में करना है। बयाना कभी भी दिया जा सकता है, उसमें घबराने की कोई बात नहीं है। जब आप बयाना देते हैं, गाड़ी की बुकिंग कराते हैं, तब आप गाड़ी के मालिक नहीं बनते हैं, ना ही गाड़ी खरीदी हुई मानी जाती है। जब तक आपको गाड़ी मिल ना जाए हाथ में, तब तक उस गाड़ी के आप मालिक नहीं बनते हैं। मालिक बनने का ही मुहूर्त होता है, तो अच्छे मुहूर्त में ही मालिक बनना चाहिए। आइए अब चर्चा करते हैं कौन-कौन से दिन शुभ मुहूर्त बनेगा। मुहूर्तों की जानकारी से पहले ये जानना जरूर आवश्यक है कि किन-किन परिस्थितियों में वाहन नहीं खरीदना चाहिए। इंटरनेट पे, अन्य जगहों पे अलग-अलग समय में कुछ भी मुहूर्त दे दिया जाता है, तो ऐसे में जानकारी हमें होनी चाहिए कि किन-किन परिस्थितियों में बिल्कुल भी मुहूर्त नहीं होता है, वो नोट कर लीजिए आप। शनिवार और मंगलवार को वाहन नहीं खरीदा जाता है, चाहे कोई भी आपको कितना भी कहे, आप नहीं खरीदेंगे, इस बात को नोट कर लीजिए। दूसरा, राहु काल हर रोज ही आता है, चाहे कोई भी मुहूर्त हो, बीच में राहु काल अगर आ गया ना, तो उस राहु काल वाले खंड में आपको वाहन गाड़ी शोरूम से रिसीव नहीं करना है, इस बात का जरूर ध्यान रखिए। तीसरा, भद्रा। भद्रा यानी कि विष्टिकरण में भी गाड़ी नहीं खरीदना चाहिए, वाहन किसी भी प्रकार का नहीं खरीदना चाहिए। इंटरनेट पे मैं कल ही देख रहा था कि जो पंचांग बताया जा रहा है आपको, मुहूर्त बताया जा रहा है, भद्रा का तो बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखा जाता है, भद्रा में ही आपको मुहूर्त उठा के दे दिया जाता है, तो भद्रा में भी वाहन खरीदने से बचना चाहिए। चौथा, आपकी राशि से जब चंद्रमा चौथे, आठवें या बारहवें भाव में हो तो भी आपको वाहन नहीं खरीदना चाहिए। मान लीजिए अमुक दिन बहुत ही अच्छा मुहूर्त है, लेकिन आपकी राशि चंद्रमा चौथे, आठवें या बारहवें भाव में है, तो सबके लिए वो मुहूर्त अच्छा माना जाएगा, लेकिन आपके लिए वो मुहूर्त नहीं है। तो राशि से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान जरूर रखें। इसके अलावा पंचक जब से जब तक चले तब तक भी आपको वाहन नहीं खरीदना चाहिए। लगे हाथों आइए जान लेते हैं पंचक कब से कब तक रहने वाला है जुलाई 2024 में। तो मंगलवार 23 जुलाई 2024 को पंचक आरंभ होगा दिन के बारह बजकर चार मिनट से, और पंचक की समाप्ति शनिवार 27 जुलाई 2024 को होगा शाम के पाँच बजकर तीन मिनट पर। तो मोटा मोटा आप यह समझ लीजिए कि 23 जुलाई से 27 जुलाई तक पंचक है, इसमें वाहन खरीदने का कोई भी मुहूर्त नहीं होगा।
ये तो थी किन किन परिस्थितियों में वाहन नहीं खरीदना चाहिए। अब आइए वाहन के मुहूर्तों की चर्चा कर लेते हैं। इस माह में कुल छह मुहूर्त बन रहे हैं वाहन खरीदने के लिए। हो सकता है ये छह मुहूर्त आपको सूट ना करें या अपनी राशि के अनुसार आप मुहूर्त व्यक्तिगत तौर पर निकलवाना चाहते हैं, तो घबराने की कोई बात नहीं है। इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना है आपको। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक सौ ग्यारह रुपये की दक्षिणा राशि जमा कर अपने लिए आप Vahan Muhurt निकलवा सकते हैं। आइए अब मुहूर्तों की चर्चा कर लेते हैं। पहला शुभ मुहूर्त बनेगा बुधवार तीन जुलाई 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः द्वादशी और त्रयोदशी रहने वाली है। नक्षत्र रोहिणी रहेगा। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर अहोरात्रि तक। इसमें भी दोनों चीजों का ध्यान जरूर रखेंगे आप। सूर्योदय से अहोरात्रि है, अर्थात जब से जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे आप वाहन खरीद सकते हैं, लेकिन दो चीज़ों का ध्यान जरूर रखना है। राशि से चंद्रमा की स्थिति चौथे, आठवें या बारहवें ना हो। दूसरा राहु काल का ध्यान। राहु काल की जानकारी एक दिन पहले ही शाम के चार बजे हमारे चैनल पर पंचांग का वीडियो आता है, उसमें आपको मिल जाएगा। दूसरा शुभ मुहूर्त बन रहा है गुरुवार चार जुलाई को। इस दिन तिथि चतुर्दशी रहने वाली है, नक्षत्र मृगशिरा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा शाम के चार बजकर सैंतालीस मिनट से अहोरात्रि तक, अर्थात शाम के चार सैंतालीस से लेकर जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे आप वाहन खरीद सकते हैं। शाम के चार सैंतालीस से पहले इस दिन भद्रा है, तो इससे पहले वाहन खरीदने से आपको बचना चाहिए। तीसरा शुभ मुहूर्त बनेगा रविवार चौदह जुलाई 2024 को। इस दिन तिथि अष्टमी रहने वाली है, नक्षत्र चित्रा रहने वाला है। इस दिन भी सूर्योदय से लेकर रात्रि के आठ बजकर नौ मिनट तक मुहूर्त बन रहा है वाहन खरीदने के लिए। तो अर्थात मोटा मोटा जब तक आपके यहाँ शोरूम बंद ना हो जाए तब तक आप वाहन खरीद सकते हैं, क्योंकि आठ बजकर नौ मिनट से पहले पहले ही शोरूम बंद हो जाता है जगह जगह। तो जब से जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे आप वाहन इस दिन भी खरीद सकते हैं। दोनों चीज़ों का ध्यान यहाँ भी रखना है आपको। पहला तो अपनी राशि से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान और दूसरा राहु काल का ध्यान। चौथा मुहूर्त बनेगा सोमवार पंद्रह जुलाई 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः नवमी और दसवीं रहने वाली है। नक्षत्र स्वाति रहेगा और शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर रात्रि के दस बजकर उन्नीस मिनट तक, अर्थात जब से जब तक शोरूम खुला रहे इस दिन भी वाहन खरीदा जा सकता है। दोनों चीज़ों का ध्यान यहाँ भी रखना आवश्यक है, राशि से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान और राहु काल का ध्यान। पांचवा शुभ मुहूर्त बनेगा सोमवार 27 जुलाई 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः एकादशी और द्वादशी रहने वाला है, नक्षत्र अनुराधा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा शाम के पाँच बजकर सत्तावन मिनट से लेकर रात्रि के एक बजकर बाईस मिनट तक, अर्थात शाम के पाँच सत्तावन के बाद रात्रि के एक बाईस तक आप वाहन खरीद सकते हैं। राहु काल इससे पहले ही खत्म हो जा रहा है, लेकिन चंद्रमा की स्थिति का ध्यान जरूर रखना है आपको। चंद्रमा से आपकी राशि चौथे, आठवें या बारहवें ना हो, इसका जरूर ध्यान रखना है। और शाम के पाँच सत्तावन से पहले भूल के भी वाहन आपको नहीं खरीदना है, क्योंकि इससे पहले भद्रा रहेगा।
तो अब कुछ लोगों के मन में यह प्रश्न उठेगा कि पाँच सत्तावन के आसपास तो शोरूम भी हमारा बंद हो जाता है, साढ़े छः बजे सात बजे के आसपास, तो हम कैसे इतने कम समय में खरीद पाएंगे? तो इसका उपाय है कि आप दोपहर में ही शोरूम चले जाएं, उनको पैसे दे दें और उनको कहें कि जो भी करना है आप इतने दिन में कर लो, मुझे पाँच सत्तावन के बाद शाम में गाड़ी चाहिए, आप बिल्कुल रेडी करके मेरे लिए रख लो। जब पाँच सत्तावन हो जाए तो गाड़ी आपको शोरूम से रिसीव करना है और फाइनल पेपर उसी समय आपको ले लेने हैं। ये आप कर सकते हैं। छठा और इस माह का अंतिम जो शुभ मुहूर्त बनेगा वो बनेगा सोमवार 22 जुलाई 2024 को। इस दिन तिथि प्रतिपदा रहने वाली है, नक्षत्र श्रवण रहने वाला है और शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर रात्रि के बारह बयालीस तक। अर्थात जब से जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे आप वाहन इसमें भी खरीद सकते हैं। दोनों चीज़ों का ध्यान यहाँ भी रखना आवश्यक है। पहला, अपनी राशि से चंद्रमा चौथे, आठवें, बारहवें ना हो इसका। दूसरा, राहु काल का। तो मित्रों, मुझे पूरी उम्मीद है अब आप एक अच्छे समय में, एक अच्छे मुहूर्त में ही अपने वाहन को खरीदेंगे। अगर आप व्यक्तिगत तौर पर मुहूर्त निकलवाना चाहते हैं तो मैंने आपको बता ही दिया, इस व्हाट्सएप नंबर पर आपको संपर्क करना है। यहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ एक सौ ग्यारह रुपये की दक्षिणा राशि जमा कराकर अपने लिए Vahan Muhurt निकलवा सकते हैं। तो मिलते हैं इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक देखते रहिए आप Dharma Shiksha. जय माता दी।